ना घंडो फेट ना मसिन ना ब्लेंडर और ना ही हैंड विस कर दोस्तों आज मैं घी पनाने का एक दम ऐसा नया अनुका तरीका लेकर आए हुँ ना जिसको देखके आप सब हैरान हो जाओगे और बस तीन से चार्ट में आपका एक दम देशी सुद्ध घी घर पे बन जागा क्योंकि अभी गर्मी का टाइम है तो हम मलाई को ज्यादा पुडाना इकटा करके नहीं रखते हैं 5-6 दिन या 7 दिन की मलाई से घी बना लेते हैं तो यह 5-6 दिन की मलाई है बस इसी मलाई से हम यह जो ट्रिक है ना इसको अपलाई करेंगे और एक दम धेरू सरा घी निका रुटे गरेंगे और इसकी बेलन से अभी यह जो मलाई है इसको एकदम अच्छे से मिक्स इसके जितने मोटे मोटे-मोटे दाना है अच्छे से मिक्स करते हुए हुए मुटी दाना इसको हम फ्रीज में रखे थे और अभी इसको निकाले है तो इसले यह बहुत हिरा भी हाड़ हो उसक्त है तो इसको पहले अच्छे से टूट के mix कर लेना है इसके बाद ही हमें बाकी का काम करना है तो पहले इसको अच्छे से देखो हम घुमाते हुए mix करेंगे ज्यादा जोड हाथ पे नहीं करना है बस इसको धीरे-धीरे mix करते जाना है जिदना भी मलाय के मोटे दाना या मोटे पीसेस है तो देखो अच्छे से मिक्स करने के बाद यह जो है ना एक दम लिस टाइप का हो गया है बस अभी दो तिन मीटी हुआ है यह देखो अभी एक दम जो है ना वीप क्रीम की तरह फ्लापी और सॉप्ट हो गया है आप इसको अगर अगर पल्टो गे ना तो भी यह मलाय जो है निचे गिरने वाला नहीं है तभी आप समझोगे कि आपके मलाय से मकर एक दम बहुत हासनी से बन गया है बस तीन से चार मीटी हमें लगे है अभी यह मकर को निगालने के लिए तो अभी कुछ नहीं करना है इसमें हम क आपनि डालना है तो दो जो गलस के जितना हम इसमें ठादा पानी डाल देंगे और यह जो मक्कन अमने बनाया है इसको अच्छे से ठादा पानि के संग मिक्स करेंगे बेलन के सायद से पहले इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और बेलन में भी जितना सारा मक्कन लगा हुआ है वे सब को भी हम निकाल के ले लेंगे क्योंकि वेस्ट थोड़ा सा भी करना नहीं है तो अब देखो इसको क्या करेंगे सारे जो मखण है इसको इकटा करेंगे और ये पानी के संग अच्छे से धोलेंगे ताकि थोड़ा बहुत भी अगस मेल या बदबूर है जाए वो निकल जाएगा तो अच्छे से इसको पानी के संग धोलेंगे मिक्स करते हुए और इकर्टा करते हुए फिर सारे मखन को पानी से इकर्टा करेंगे आप देख सकते हैं दोस्तों यह जो मखन है यह कैसे पानी में तैर रहा है एक दम परफेट हमारा मखन बन गया है तो यह देखो सारे मखन को हम इकर्टा करके हाद में ले लेंगे दोस्तो भी बनाएगे तो बॉल्स बनें या ना बनें बाद नहीं, अगर है बॉल्स बनाना चाहते हैं तो यह मखन को और तीन-चार मीट के लिए फेटो तो आपका यह मखन का बॉल्स बन जाता है तो पहले हम सारे यह मखन को इकट़ करते जाएंगे और अगर बचा हुआ हैं दूस नमक दाल के पीवी सकती हो या फिर कोई सब्जी में भी यूज़ कर सकते हो तो एक दम विप क्रीम के जैसे हमारा मखरन बनके रेडी हो गया है तो इसको अभी गैस के तरह लेके चलते हैं तो देखो गैस के ऊपर हमने कराई को चला दिये हैं अभी गैस का फ्लेम को भी आमने आप देख सकते हो धीरे-धीरे साइट से जो है ना मकल मेल्ट होना शिरू कर दिया है तो पहले इसको थोरा मेल्ट कर लेते है इसके बाद कलची से इसको चलाएंगे अभी दोस्तों आप बोलोगे कि चार मेंड में घी थोड़ी ना बना है तो दोस्तों मलाय से मक्षन निक अब इसमें थोड़ा पानी का चीटा मारेंगे तो यह नीचे गिरेगा नहीं पानी का चीटा को अच्छे से मिक्स करेंगे मिक्स करने के बाद दुबारा इसमें और एक बार पानी का चीटा मार देंगे ऐसा करने से क्या होता है दोस्तों पता है हमारा यह जो घी है ना यह ठ छोर देंगे ऐसे ही ताकि घी जो है ना अच्छे से बन जाए और उफान करके निचे गिरेगा भी नहीं पस देखो तीन चार मीट के बाद आपको दिखा रहे हैं हमारा घी जो है ना बहुत ही सारा निकल गया है और यह एकदम बहुत ही सुद्ध तरीके से बन रहा है और इस अब यह देखो पूरा छे मीट के बाद मैं आपको दिखा रहे हो कितना सारा घी बन गया है और दोस्तों यहां पर यह जो गी है ना हमने इसको ज्यादा उबाला है और ज्यादा पकाए है इसलिए यह घी थोड़ा ज्यादा नीचे का जो खुर्चन है जल गया है इस तरीक में घी है उसको भी दबाके हमने पूरा घी को निकाल के लिया है आप देखो कितना सार घी हमारा बना है बस पांच से चे दिन के मलाय से इतना घी बना है अगर और और 10-15 दिन एक किलो से ज्यादा घी अपका बन जाएगा और एक दम बिना महनत बिना कुछ के सुद्ध तर में नीव फ्रेंज हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन को भी दवाना नहीं वीडियो देखने के लिए तो दोस्तों फिर मिलेंगे बाब बाई